तो गाइज़ यहाँ पे अगर आप सभी लोगों को DigiLocker एप्लीकेशन में इस तरीके से जो है प्रॉब्लम आ रही है, यहाँ पे लिखा रहता है this mobile is associate with multiple account please select one to reset PIN. तो इस तरीके से गाइज़ अगर आपको DigiLocker के एप्लीकेशन में आ रही है तो इस वीडियो में मैं आप सभी को इसी के बारे में बताने वाला हूँ कि कैसे आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना है और ये प्रॉब्लम आपके फ़ोन में क्यों आता है वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो गाइज़ आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिए और दोस्तों अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो चलिएगा इस वीडियो स्टार्ट करते हैं, मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। तो यहाँ पे आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने से पहले मैं ये बता देता हूँ कि ये प्रॉब्लम आपके फ़ोन में क्यों आता है। तो बेसिकली जब आप एक ही Mobile नंबर से यहाँ पे दो बार लॉगिन करते हैं तब आपको इस तरीके से प्रॉब्लम आता है। या तो फिर आप यहाँ पे कुछ सिक्स डिजिट PIN होता है उसको यहाँ पे बना रहे हैं और यहाँ पे आप किसी एक नंबर से दो बार यहाँ पे बना रहे हैं या तो फिर लॉगिन करते हैं तो आपको इस तरीके से जो है प्रॉब्लम आती है। तो जब भी आप लॉगिन करते हैं तो दोस्तों एक नंबर से दो बार लॉगिन आपको नहीं करना है, यहाँ पे आपको इस तरीके से प्रॉब्लम आती है। और यहाँ पे दोस्तों जब भी आप PIN रिसेंड करते हैं, कोड जो PIN कोड होता है, PIN नंबर होता है, उसको आप रिसेंड करते हैं तो आप जो है अलग-अलग Mobile नंबर से करिए। अगर आप एक ही Mobile नंबर से PIN रिसेंड करते हैं बार-बार, आ, मतलब कि एक नंबर से, मतलब कि एक ही नंबर से दो बार या तीन बार यहाँ पे रिसेंड करते हैं तो आपको इस तरीके से प्रॉब्लम आ सकती है। तो आप जो है किसी अदर फ़ोन नंबर को यहाँ पे, यहाँ पे एंटर करिए और अपना जो PIN है उसको रिसेंड करिए। या तो फिर आप लॉगिन कर रहे हैं तो एक नंबर से बार-बार लॉगिन मत कीजिए अलग-अलग फ़ोन में। तो इस तरीके से आप जो है इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे गाइज़। तो गाइज़ अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।